नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Special GuruG YouTube channel पर। दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी कैंडिडेट्स के लिए जो obc कैटेगरी से बिलोंग करते हैं और दिल्ली में या दिल्ली गवर्नमेंट की किसी भी गवर्नमेंट जॉब में या किसी और डिपार्टमेंट में obc कैटेगरी का रिजर्वेशन लेना चाहते हैं, तो उनके लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। दिल्ली गवर्नमेंट ने दोस्तों obc की कैटेगरी को लेकर एक क्लैरिफिकेशन जारी किया है। क्लैरिफिकेशन में ये बताया गया है कि कौन सा obc Certificate दिल्ली में रिजर्वेशन के लिए वैलिड माना जाएगा और कौन सा obc Certificate reservation के लिए वैलिड नहीं माना जाएगा। तो शुरू से आखिर तक इस वीडियो को ज़रूर देखिए दोस्तों, आपके obc कैटेगरी को लेकर सभी प्रकार के डाउट क्लियर हो जाएंगे। आप यहाँ पर स्क्रीन पर देख सकते हैं दोस्तों, ये दिल्ली गवर्नमेंट का नोटिस है। नोटिस की डेट है 31 मई 2021 और OFFICE MEMORANDUM है। सब्जेक्ट है reservation for OBC in the jobs under Government of National Capital Territory of Delhi. दोस्तों यहाँ पर दो पॉइंट्स बताए गए हैं और इन दो पॉइंट्स के अंदर आपके सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं, तो ध्यान से और बड़े ध्यान से आपको ये दोनों पॉइंट्स समझने होंगे दोस्तों। तो पहला पॉइंट कह रहा है, an individual who possesses OBC Delhi certificate issued by the Revenue Department, Government of National Capital Territory of Delhi, certifying that he she belong to a caste which has been notified as OBC by the Government of National Capital Territory of Delhi shall be entitled for the benefit of reservation to OBCs in the civil post in various department of Government of National Capital Territory of Delhi. तो दोस्तों बहुत ध्यान से समझिए ये लाइन क्या कहना चाह रही है। यहाँ पर लिखा है कि कोई भी व्यक्ति जिसके पास obc दिल्ली का सर्टिफिकेट है और वो सर्टिफिकेट दिल्ली गवर्नमेंट के Revenue Department ने जारी किया है, तो ऐसा व्यक्ति दिल्ली गवर्नमेंट की सिविल पोस्ट में किसी भी डिपार्टमेंट में obc का रिजर्वेशन पाने के योग्य है। अगली लाइन पढ़ लेते हैं जो इंपॉर्टेंट है। Irrespective of the fact that the said OBC Delhi certificate has been issued with or without mentioning of old certificate issued to his or father, sibling, real uncles यानी चाचा या ताऊ, पैटर्नल साइड ओनली। तो यहाँ पर ये बात बहुत बारीकी से समझने वाली है दोस्तों कि अगर आपके पास obc Certificate है जो कि दिल्ली गवर्नमेंट के Revenue Department ने जारी किया है, तो यहाँ पर इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला कि आपका obc Certificate आपके पापा के पुराने सर्टिफिकेट के बेस पर जारी किया गया था या फिर आपके बड़े भाई या बहन के पुराने obc Certificate के बेस पर जारी किया गया था या फिर आपके चाचा या ताऊ के रियल चाचा या रियल ताऊ के पुराने obc Certificate के बेस पर जारी किया गया था। अगर जारी किया गया था तो भी वो वैलिड माना जाएगा, अगर उनके बेस पर जारी नहीं किया गया है तो भी वो वैलिड माना जाएगा। लेकिन वैलिड तभी माना जाएगा जब वो दिल्ली गवर्नमेंट के Revenue Department से जारी किया गया हो। तो दोस्तों उम्मीद है आपको पहला पॉइंट बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। अगर आपका obc Certificate दिल्ली गवर्नमेंट के Revenue Department ने जारी किया है तो आप दिल्ली गवर्नमेंट की सभी पोस्ट में, सभी डिपार्टमेंट में obc रिजर्वेशन के लिए वैलिड माने जाएंगे, ऐसा इस लाइन में लिखा है। अगला पॉइंट पढ़ लेते हैं।
An individual who possesses the OBC certificate issued by a competent authority outside Delhi, certifying his or belonging to a community duly notified as OBC by Government of National Capital Territory of Delhi, shall also be entitled for the benefits of reservation to OBCs in civil post under Government of National Capital Territory of Delhi. तो दोस्तों बहुत ज़्यादा बारीकी से समझने वाली बात है। यहाँ पर ये लाइन कह रही है कि वे सभी व्यक्ति जिनके पास OBC Certificate तो है लेकिन उनका OBC Certificate Delhi government से जारी ना होकर किसी अदर स्टेट की गवर्नमेंट द्वारा जारी किया गया है, ऐसे सभी OBC Certificate वाले कैंडिडेट्स दिल्ली गवर्नमेंट की सिविल पोस्ट में या किसी भी डिपार्टमेंट में OBC का Reservation ले सक, ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों OBC OUTSIDE जो Certificate यहाँ पर बात बोली जा रही है उनको फ़ायदा तभी मिलेगा जब वो एक शर्त पूरी करेंगे, और वो शर्त अगली लाइन में लिखी है, this certificate should have mandatorily been issued on the basis of OBC certificate issued by Government of National Capital Territory of Delhi to his or father, sibling, real uncles, paternal side only, of the concerned person who had been residing in Delhi before 8 September 1993. तो दोस्तों अगर आपके पास OBC Certificate है और वो Certificate दिल्ली गवर्नमेंट ने जारी नहीं किया है, किसी और स्टेट की गवर्नमेंट ने जारी किया है, तो वो Certificate दिल्ली गवर्नमेंट में तभी वैलिड माना जाएगा जब वो Certificate आपके पापा, आपके भाई या आपके रियल चाचा या ताऊ जी के पुराने OBC Certificate के बेस पर जारी किया गया हो, और आपके पापा या भाई या चाचा ताऊ का जो Certificate आपके Certificate बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, उनका जो Certificate है वो दिल्ली गवर्नमेंट द्वारा जारी हो, तभी आपका Certificate दिल्ली में वैलिड माना जाएगा। तो आपके OBC OUTSIDE जो कैंडिडेट्स हैं, आपके Certificate में ये लाइन मेंशन होनी चाहिए, होनी पड़ेगी या ज़रूर होनी चाहिए कि आपका Certificate आपके पापा के OBC Certificate के बेस पर जारी किया गया है जो कि दिल्ली के निवासी हैं, तो ही आपका OBC OUTSIDE वाला Certificate दिल्ली में वैलिड माना जाएगा। अगर ऐसी बात नहीं लिखी है आपके Certificate में या आपका Certificate इस बात को क्लेरिफाई नहीं कर रहा है तो आपका OBC Certificate दिल्ली में वैलिड नहीं माना जाएगा। तो दोस्तों ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दो फैक्ट यहाँ पर क्लैरिफिकेशन दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया है, और ये बहुत अच्छी बात है कि दिल्ली गवर्नमेंट ने OBC की कैटेगरी को लेकर, Reservation को लेकर ये दोनों फैक्ट बता दिए हैं ताकि कैंडिडेट्स आराम से अपनी वैलिडिटी चेक कर सकें और बिना किसी डाउट के DSSSB या अन्य किसी डिपार्टमेंट की किसी गवर्नमेंट पोस्ट में अप्लाई कर सकें।
तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये दोनों फैक्ट अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और शेयर कीजिए दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ज़रूरी है ताकि सभी OBC कैंडिडेट्स जो दिल्ली के OBC हैं या फिर आउटसाइड OBC हैं और वो इस डाउट में है कि DSSSB में उनको OBC का रिजर्वेशन मिलेगा या नहीं, तो इस वीडियो को देखकर और ये दोनों फैक्ट के बारे में जानकर उनके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे दोस्तों। तो वो बिना किसी डाउट के फिर आराम से अपनी वैकेंसी में अप्लाई कर सकेंगे दोस्तों। दोस्तों अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ऑल इंडिया में स्पेशल एजुकेशन और सभी प्रकार की टीचिंग पोस्ट से जुड़ी सभी प्रकार की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके साथ साथ वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।